Hello friends, this is Charu and welcome back to my channel. Previous videos में हमने shapes के बारे में पढ़ा था कि shapes कितनी तरह की होती हैं। जैसे कि ये देखिए, ये shapes हैं, ये मेरे बेटे की बुक है, उसकी एलकेजी की, तो अब वो पढ़ चुका है ये सब। तो हमने प्रीवियस वीडियोस में देखी थी कौन कौन सी shapes होती हैं छोटे बच्चों को समझाने की, बताने के लिए। सर्किल होती है, ट्रायंगल, स्क्वायर, रेक्टेंगल। Shapes को हम बच्चों को कैसे ड्रॉ करना सिखा सकते हैं? ट्रेसिंग के थ्रू, कि आप इस तरीके से बच्चों को ट्रेसिंग करवाएँ तो बच्चे की जो है, आ, बच्चा जो है इन shapes को ड्रॉ करना भी सीखेगा और उसकी जो है ड्राइंग भी अच्छी होगी। तो इस तरीके से आप बच्चों को जो है ट्रेसिंग के थ्रू shapes सिखा सकते हो। इस तरीके की हमारी shapes होती है। अब हम ये देखेंगे नेक्स्ट कि ये जो shapes होती हैं, इन shapes में हमारे कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स हो सकते हैं। आप बच्चों को कैसे समझा सकते हो? जैसे कि ये है हमारी, ये हमारी shapes है, जैसे ये है क्यूब। तो आप बच्चे से ये पूछ सकते हो कि आ, क्यूब की शेप का बट, आ, बेटा ये बताओ क्यूब की शेप में आ, कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स हो, हो सकते हैं। जैसे कि ये है डाइस, ये होती है क्यूब की शेप की, ये है गिफ्ट पैकेट, ये होते हैं क्यूब की शेप के। या फिर आप बच्चों को इन ऑब्जेक्ट्स को दिखाकर ये पूछ सकते हैं कि आ, बेटा ये आ, जो शेप, ये जो ऑब्जेक्ट है ये किस शेप का है। जैसे ये है डाइस, तो ये किस शेप की है, या जो हम गिफ्ट पैकेट है उसको दिखा के बोल सकते हैं किस शेप में है, तो हम उस वो बताएगा क्यूब शेप। ऐसे ही है क्यूबॉइड। क्यूबॉइड में शेप में कौन-कौन से ऑब्जेक्ट्स होते हैं? मैच बॉक्स होता है, ब्रिक होती है, सिलेंडर है, सिलेंडर की शेप में होते हैं, जैसे कि ये घी का डब्बा है या फिर ये पेंसिल है, ये होती है सिलेंडर शेप की। बच्चे को पढ़ते समय भी आप पूछ सकते हैं, पढ़ाते समय कि ये है पेंसिल, ये किस शेप में है। तो अगर उसको इस चीज़ की नॉलेज हो गई है, वो समझ गया है कि shapes कौन-कौन सी होती हैं और वो किस तरीके की शेप हो, किस किस तरीके की होते हैं, तो बच्चा बहुत आसानी से उसको बता देगा। तो ये है सिलेंडर। कोन की शेप में होती है हमारी ice cream cone, funnel. Sphere, sphere shape में होते हैं हमारे फुटबॉल और बॉल ऑफ वूल। तो इस तरीके से आप बच्चों को ऑब्जेक्ट्स दिखा सकते हो और उनसे पूछ सकते हो कि ये किस शेप में है। जैसे आप बच्चे को दरवाज़ा दिखा सकते हो, डोर, और बच्चे से पूछ सकते हो कि ये किस शेप में है, तो बच्चा बताएगा रेक्टेंगल। इस तरीके से आप अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स को दिखाकर बच्चे से उनकी shapes पूछ सकते हो, तो बच्चे को इस तरीके से जो है इसका आइडेंटिफिकेशन करना सीख जाएगा। तो ये आज के लिए सिर्फ इतना ही। आशा करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा और आप अपने बच्चों को इस तरीके से प्रैक्टिस कराइए। तब तक के लिए thank you. मैं नेक्स्ट वीडियो भी लेकर आऊँगी बहुत जल्दी, आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होंगी मेरी सारी वीडियोस। तब तक के लिए thank you.